कोसिकला के राष्टिय राजमार्ग से भारतिय खाद निगम कार्याले पर सेकडो मजदूरों ने विभागी अधिकारियों के खिलाफ धर्णा प्रदर्शन किया मजदूरों को उत्राखंट से बुला कर उन्हें काम भी नहीं दिया जा रहा है जिससे 269 मजदूर भुकमरी की कगार पर है कोई भी विभागी अधिकारी इनसे बात करने को तयार नहीं है कई बार अधिकारियों से वार्ता करने को ऑफिस में गए तो अधिकारी ऑफिस छोड़ कर चले गए मजदूरों ने विभाग द्वारा दिया गया पर्मीशन लेटर भी दिखाया मौजूद प्रदर्शन कारी ने बताया कि 2917 में यहां मात्र 60 मजदूर काम कर रहे थे जुलाई महा में 200 श्रमिकों को मैनेजमेंट के मांग पत्र पर बुलाया और सुचारू रूप से कारे चल रहा था लेकिन 15-20 दिन से काम नहीं दिया जा रहा है उनकी मांग थी की रोजाना हाजरी एवं 135 बोरी का NW NP का सर कूलर दिया जाए अगर यह नहीं किया गया तो हम कब तक दुकानों से उधार लेकर अपनी जीवी का चलाते रहेंगे मकान मालिक रोजाना किराया मांगता है लेकिन विभागी अधिकारियों से कई बार मांग करने के बावजूद दी ना पैसा दिया गया ना ही काम सबी मजदूरों ने लामबंद होकर कहा कि जल्द ही अगर अधिकारियों ने हमारी मांगे नहीं मानी तो हम सबी मजदूर सडकों पर आंदोलन करेंगे अधिक लागू नहीं किया जा रहा है और हम लोग यहां कर आकर कर दिये जागा यहां के लेबर के वहां परजेंटी नहीं लगेगी यह बातने का बंदर माट काम किया जा रहा है एफ्सी आय मेलेजमेंट के चाल्ज साजी से रच रहे हैं हम लोग के साथ हन्याय हो रहा है और हम लोग को 95 के इंपलाई है हमारे बच्चे हमारे बीबी कोई साड़ी के बिना अर्धनक नवस्था में है यह हाला थे हम लोग